Hello friends, welcome to Kosi study YouTube channel. दोस्तों, बिहार DElEd शुल्क वापसी के संबंध में बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जिनका ये बार बार मैसेज आ रहा है कि जैसे ही आवेदन करते हैं, लॉगिन करते हैं तो एप्लीकेशन नंबर गलत बता रहा है और इस तरह से application number does not exist का कुछ मैसेज आ रहा है। तो ऐसे अभ्यर्थी कैसे लॉगिन करेंगे वो समस्या भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। साथ ही साथ जो पहले से आवेदन कर चुके हैं उनको यहाँ पर दोबारा आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका ऑलरेडी सबमिटेड का मैसेज आ रहा है तो इसका मतलब आपका सबमिट हो चुका है, अब आपको दोबारा आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। तो 5 जुलाई से पहले आप आवेदन कर देंगे अगर आप अभी तक आवेदन नहीं किए हैं तो। जैसे ही शुल्क वापसी को लेकर के मैसेज आती है तो आगे भी हम आप सभी को अपडेट करते रहेंगे। तो हमारे साथ जुड़े रहने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो यहाँ पर हम होम पेज पर आ गए हैं। यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल चुके हैं। अब लॉगिन पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो application number does not exist दिखा रहा है, जो कि ये हम बिल्कुल सही डाले हैं, फिर भी ये मैसेज आ रहा है। तो यहाँ पर दो समस्या हो सकती है। पहला तो आपका एप्लीकेशन नंबर गलत हो सकता है, इसको आप दोबारा चेक करेंगे। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपका गलत हो सकता है, आप इसको भी दोबारा चेक करेंगे। अगर आपका सब कुछ सही है उसके बावजूद अगर ऐसा हो रहा है तब आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए इसी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है अपना डेट ऑफ बर्थ। पहले आपको यहाँ पर दिन डालना है, उसके बाद यहाँ पर महीने का तीन लेटर, मात्र तीन लेटर कैपिटल लेटर में, उसके बाद यहाँ पर डैश देने के बाद आपको इसे भी डालना है। ऐसे अवलिंग दे करके आपको यहाँ पर जो है जन्मतिथि इंटर नहीं करना है, ठीक ना, इस तरह से आपको नहीं करना है, आपको डैश लगाना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए हम जीरो लगा करके रखे हैं। अब जैसे ही हम जीरो हटा देंगे तो यहाँ पर लॉगिन हो जाएगा। हम आपको दिखा देते हैं लाइव। यहाँ से हम जीरो हटा दिए हैं। अब जैसे ही हम लॉगिन पर क्लिक किए, अब यहाँ पर देख सकते हैं कहा जा रहा है कि यूज़र जो है अपना डिटेल्स केवल एक बार ही फिलअप कर सकते हैं। अब यहाँ पर ओके पर क्लिक कर देंगे। आप देखेंगे कि वही जो है आवेदन संख्या है और यहाँ पर देखिए वो फॉर्म खुल करके सामने आ चुका है जो पहले गलत बता रहा था। तो यहाँ पर आपको जो है इसी फॉर्मेट में अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। अगर आपका जीरो सिक्स है, जीरो फाइव है, जीरो टू है तो आपको शुरुआत से ये जीरो हटा देना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ सही से डालना है इसी फॉर्मेट में। एक बार एप्लीकेशन नंबर को भी आप चेक कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर अगर आपका इसके बाद सबमिट नहीं हो रहा है तो 100 के बी के अंदर और 20 के बी के ज़्यादा में आपको ये दोनों डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना है। पहला तो आपका बैंक पासबुक का फ्रंट पेज, उसके बाद आपका दूसरा जो होगा, दूसरा आपका रिसीविंग होगा। बहुत सारे अभ्यर्थी के पास रिसीविंग नहीं है तो वो आप अपना एडमिट कार्ड होगा तो एडमिट कार्ड डाल दीजिए। लास्ट चांस आपके पास यही है, क्योंकि कोई डॉक्यूमेंट्स नहीं है, स्लिप नहीं है, तो आप यहाँ पर एडमिट कार्ड ही डाल दीजिए। इसके बाद जैसे ही सबमिट पर क्लिक कीजिएगा आपका इस तरह से मैसेज आएगा। अगर आपके द्वारा भरी गई सभी जानकारी सही है तो ओके कीजिए, नहीं तो आप यहाँ से कैंसिल करके फिर से दोबारा चेक कर लीजिए। उसके बाद आपको जो है सक्सेसफुली ये थैंक यू का मैसेज आ जाएगा। आप समझ लेंगे कि मेरा जो है सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे अभ्यर्थी हैं जो पहले से सबमिट कर चुके हैं, उनको ऑलरेडी सबमिटेड का मैसेज आ रहा है, तो उनको यहाँ पर दोबारा आवेदन करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से आप जो है एक बार चेक कर लीजिए, उसके बाद यहाँ पर लॉगिन कीजिए। धन्यवाद।